तो धर्मराज और पांडव सब लोग परश्राम जी से मिलने आए और परश्राम जी से प्रत्रा करने लेगे कि ही परश्राम जी ऐसा इद्ध हुआ है परश्राम जी बहुत थी एक तो गुस्से है दूसरे उनका गुस्सा सभी को पता ही है थोड़ा भी गल्की हो जाए तो श दुस्तरे भीष्मन, इन दोनों ने भी उनके उस्से को देखा है, दुनाचारे भी थे लिए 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 भीष्मने जब दृतराष्ट्रा और पंडु को अंभी, आंभा, आंभा, अंभारिका और अंभिका को लाने गए, तो अंभिका ने कहा कि मेरी शादी को तोड़ कर तुम ले के आया हो, तो मैं तुम चाहते हुए लिए भीष्म, तुम मुझे मेरे से सादी कर लो, तो विष्मन पुले, मैं ब्रह्मचरे का व्रत्रिया हूं, मैं नहीं लेता, तो उनके गुरु के पास पहुंची है, पर फुर्ष्रम जी के पास पहुंची है, इस बारे में मुझे एक्षामा कर दो आप गूरू है लेकिन मैंने वरत लिया है ने वचन दिया है इसलिए मैं उसकी शादी में कर सकता प्रश्मम जी गुस्से में आकर रहता है कि तू मेरे साथ दूर्ट में तयार हो जा जो शिख्ण मेरे निने मानता उसके लिए üक्द में युद्धय में तयार हो जा और भीष्ma इनियुद्धका लेकिन भीष्म ने साश्टांग नमस्कार करते हुए परश्राम जी को कहा कि आप वीर है अन्या किया तो शुक्षा देना आपका कारिया आप शुक्षा मुझे दे सकते हैं लेकिन इस बीच में यह पता हुआ कि जब भीष्म ने शादी के लिए नकारा तो अम्भीका जो दीवी थी उसने कहा कि मैं शरीर दहा करक लेकर आप सब लोग नहीं माते हैं तो भीष्म को मारने का मैं वरत लेती हूँ और उसने अपने शरीर को जला लिया दूसरे दूने में कहते हैं कि उद्धमें शिखंडी नाम से हुई और उनको देखकर उनका करन को पता था कि सबसे इस अंसार में कोई योधा है कोई युद्धा सिखा सकता है कोई ब्रह्मास्त्र की विद्या सिखा सकता है और शुदास्त्र की विद्या सिखा सकता है वो केवल प्रश्राम जी है तो करन मैं ब्रह्मन हूँ ये जूट बात कहते हुए प्रश्राम ज कि अपने गुरु परंपरामे कहते हैं, कि कभी जो मनुश्य, अगर कोई गुरु किसी अपने शिश्य के गोद में अपना सर रखकर सोता है, गोद में अपना सर रखकर निद्रा को प्राप्त करता है या उसको उसको शांति करके निद्रा देता है, तो वे इस संसार का सबसे म उनको उनके गूस के गोध में नीन्द आ जाती है तो वह व्यक्ति संसार में सर्वस्रेष्ठ कहला जाता है रूष्णुपद को पराप्त करता है यह पात करन को भी पता थी और एक दिन प्रश्राम जी करन की गोध में बैटकर अपना सर्वस्रेष्ठ कर सो रहे थे उसी समय यह बहुत बड़ा कीडा जो इंद्र था इंद्र को पता था कि अगर करण अगर युद्धा होया तो युद्ध में फिर उसे हराजय माला कोई नहरेगा तो उन्होंने करण जैसे ही करण को जाकर उनने काटना शूर कर गया उस कीडे ने और कीडे इतना काटा कि उनके इस जंगा से रत बहने लगा उनको यह लगा कि अगर मैं थोड़ा भी हलू या थोड़ा भी चिदलाओं तो मेरे गुरू की नीन टूट जाए मेरे गुरू की नीन टूटी तो फिर मेरा इतना करने अगा क्या और वे वेसे हैं सहते रहें उनका लेकिन वह रत बहते बहते चीद पीट को यह क्या ठंदा ठंदा लगञा क्या है उन घेसा हाथ लगाया और देखा तो वह रत ठा था तो एंने देखकर देखा करण के तरह देखा और कहा कंड क्या हो रहा है तो बला प्रभू आपके नील टूटे ही एक तीडा काट गया और वह केड़ काट आट थे तो परश्राम जी तो इतना थी, बहुत अच्छे गुरुने कहा, तब तो तो ये महीं, बहुत इसके विश्वास के साथ के साथ तो ब्राह्मन नहीं नहीं, ब्राह्मन ऐसा सहे नहीं सकता, कीडा काटे तो जोर से चिला के भाग जाता, ये केवल ऐसा ही अद्भी होगा, जो ये हो सकता है, तू तो ब्राह्मन नहीं है, सच पता तो कौन है, आप तो सच नहीं बता देगा, तो तो मेरे शाप का करण बनेगा, तब करण कहते हैं कि हाँ, गुरुदेव मैं ब्राह्मन नहीं, तो उनने कहा, कि तूने जून्ट बोलकर मेरी विद्या सीखे, लेकिन इसलिए मेरे शामा करते हैं कहता हूं, केवल एक बार कहता हूं, एक बार जुद्ध के आईसे समय में तू मेरी दीवी विद्या भूल जाएगा, मैं शाप देता हूं, और उसने, उन्होंने करण को दी और उस करण, उस शाप के करण करण गए, तो मेरा कहने का मतलब ही था कि परश्राम जी उतने स्रेष्ठ शाप भी देने वाले थे और आश्रवाद भी देने वाले थे, जब कृष्ण ने इद्रिष्टिर को और पांड़ों को कहा कि तुम जाकर परश्राम की श्रण में जाओ, और वह आस्त्र सत्र श्रविद्या सीठ लोग, तो पंड़नन्द परश्राम की श्रण में नमस्कार करते हुए कहा कि प्रभू हम आये हैं, आपको पता है कि आगे पृत्वी की पृत्वी के भार को कम करने के लिए युद्ध होने वाला है, और उसमें कृष्ण हमारे विरुद्य जोग काम करने हैं, वो भीष्म में जैसे महानभव, द्रो आपकी श्रण में आये हैं, आप हमें अश्रिवाद हो कि हमें विजय प्राप्त होगी, ऐसा कुछ करने के लिए आप हमें अश्रिवाद प्रदान करो, प्रश्राम जी संतुष्ट हो गया और कहा, थे पांडरुन दन, मैं यहां आज तक शांता दुर्गा की स्ताहरा किया ह लेकिन आज मैं जिस विद्या को अभी तक किसी को नहीं दिया था, मैं उस विजय दुर्गा का मंत्र और यंत्र और विजय दुर्गा की स्थापना, मैं यहां तुम्हारे लिए करूँगा और आज कहते हैं कि यहां से साथ किलोफिर दुर पर विजय दुर्गा माता का मंदीर है, जो परश्राम जी न स्थापन किया था, और वहां का यंत्र और मंत्र कहते हैं कि परश्राम जी ने कहा, कि हे पंड़ो नम्दा निदिश्टित, यहां जो मैं स्तुति कहता हूँ, य लोग यंत्र के सामने इस मंत्र को करता है, वो निश्चित्रूप से विजयी होता है, चाहे उसके विरुद्ध विंद्र के वने खड़ा हो, कि इतना भी तबस्वी के वने खड़ा हो, वो हार ही जायेगा, मैं या इसा मंत्र दे रहा हूँ, इदिश्टिर ने वह भी अपने प्रश्णामजी से वो यंत्र, वो मंत्र वो लिया, और वे साधना करने लगे, यहाँ आए, तीन संदियों में क्योलो ने ने किया, और वो यंत्र उनके पास रख ले, आपको पता है, पुरुद्ध का युद्ध पांडवने जिता, जिसको स्रीप्रश्ण भवान ने उनक मैंने उशुद्धारण जी का, एक उनकी जीवनी पर कथा, एक लिखी है, वो पुस्तक पढ़ा, तो उस पुस्तक में, एक स्वातनत्र वीर, स्वातनत्रता में लड़ रहा था, वो उशुद्धारण जी के पास आया, और कहा, कि प्रभु मेरी एक इच्छा है, क्या, तो उनने कहा कि हमारे बंगाल के, जो सुफार्शिंद्र बोज जी है, वो कहा गायब होगे, इसका पता नहीं चला, उनको तो शत्रु दर्माने वाले मारना चाहते थे, या दूसरे, ऐसे ही स्वातनत्र वीरों को आज खतम किया जा रहा है, और इसका स्वातनत्रता का स्वातन किसी और को मिल रहा है, मैं कुछ ऐसा मारन बताओं, कि उनका नाम हो, उनका यश्व और मेरा भारस्वतंत्र हो, उशुद्धान जी बहुत देर तक विचार करते रहे, और उनने कहा, उस वकील का नाम कुछ उपाद्या थे, उपाद्या थे कुछ था, उशुद्धान जी एक बात मैं बताता हूं, मैं एक पांच लोगों का नाम देता हूं, ब्राह्मनों का, उन ब्राह्मनों के साथ लेकर आप इस गोमान तक शेत्र में जाओं, वहां विजय दुरुगा के स्थापना भवान प्रश्राम जी ने की है, तीन संध्यों में आप बैट कर उस विजय विजय दुरुगा स्तोत्र का, उस विजय दुरुगा साधना का, तुम संपन न करो, आप देखो कि हमारा भारत स्वत्मत्र होगा, हमारे भारत का नाम होगा, यह बात उन्हों ने कही, विजय दुरुगा की पुस्तप में लिखाओ, मैं तब विचार करता रहा कि विजय विजय दुरुगा कहा है पता नहीं था अब यह यहां आने के बाद वज्ञाद घता चला कि विजय दुरुगा नाम की देवी यहां है उसके बाद उनके शिश्य एक थे गोफिनात कभीराज विशुद्धान जी के शिश्य थे इसके बाद उन्होंने एक अमेरिकन संस्था म में उनके कश्ष्य काम कर रही हूं और कहा कि प्रभू ये बताओ मुझे कभी भी डर लगा रहता है कि